हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल VS knowledge में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति का ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल किया जाएगा, पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है, इसी विषय में कंप्लीट डिटेल अपने इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति का यह ऑफिशियल साइट है, जहाँ पे मैं इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करना सिखाऊंगा। फ्रेंड्स, इस साइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। इस साइट पे आने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको अपना नेम, फर्स्ट नेम फिल करना पड़ेगा। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे मिडिल नेम अगर आपका होगा तो मिडिल नेम फिल करेंगे। उसके बाद लास्ट नेम फिल करेंगे। फिल करने के बाद फ्रेंड्स, पोस्ट अप्लाइड फॉर इसको ऐसे ही रहने देना है। फिर, फिर यहाँ से आपको अपना क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना है। क्वालिफिकेशन में आप जो भी क्वालिफिकेशन होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है क्या आपने बीएससी नर्सिंग किया है, अगर किया है तो एस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। फ्रेंड्स, उसके बाद are you register with nursing counselling, अगर आपने किया है तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। Are you Indian citizen, तो यस करिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे are you domicile of Bihar, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा फ्रेंड्स, अगर आप जनरल हैं तो जनरल, ओबीसी हैं तो ओबीसी। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ में पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे जेंडर आप चॉइस चूज़ करिएगा, मेल या फीमेल। फिर यहाँ पे अगर आप डिसेबिलिटी हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर फ्रीडम फाइटर हैं तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। फिर यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी फिल करिएगा। ईमेल आईडी दोबारा से फिल करना है फ्रेंड्स। फिर उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर अपना फिल करना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करके आई एक्स आई एक्सेप्ट पे चेक कर लेना है फ्रेंड्स। चेक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे सबमिट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है।
सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे लिखिएगा you are successfully complete the first step of the registration process for certificate course and community health of Bihar. Friends, फिर यहाँ पे आपको लॉगिन टू कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करना है, फिर यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को इंटर कैप्चा कोड में फिल कर देना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स लॉगिन कर लेना है।
फ्रेंड्स जैसे ही लॉगिन करेंगे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको personal detail and education detail यहाँ पे मांगा जा रहा है। फिर उसके बाद अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर, फिर उसके बाद फ्रेंड्स प्रीव्यू करके लास्ट में आपको पेमेंट करना है। तो फ्रेंड्स पहले हम पर्सनल एंड एजुकेशन डिटेल पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमारा जो जो हमने फिल किया था रजिस्ट्रेशन में सब शो कर रहा है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे नीचे आपको अपने फादर्स नेम फिल करना है, फिर मदर्स नेम फिल करना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आधार कार्ड नंबर फिल करना है अपना। फिर मैरिड मैरिज स्टेटस में आप अगर मैरिड हैं तो मैरिड सेलेक्ट करिएगा, अनमैरिड हैं तो अनमैरिड। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है। एड्रेस में पहले विलेज, फिर पोस्ट, फिर यहाँ पे फ्रेंड्स अपना राज्य सेलेक्ट करना है, फिर डिस्ट्रिक्ट, फिर पिन कोड। और फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आपका सेम एड्रेस परमानेंट भी यही है तो यहाँ पे इस पे इस बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा। टिक करने के बाद फ्रेंड्स उसके बाद नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने दसवीं का पहले क्वालिफिकेशन फिल करना है। पहले नेम ऑफ द बोर्ड, जिस भी बोर्ड से आप दसवीं पास किए हैं यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स स्कूल का नेम फिल करना है, फिर सब्जेक्ट यहाँ पे फिल करना है, फिर ईयर फिल कर देना है, कौन से ईयर में आपने पास किया था। फिर फ्रेंड्स टोटल कितने का आपका नंबर था यहाँ पे फिल करना है, फिर कितना नंबर पाए हैं आप उसमें ये फिल कर देना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने डिग्री का भी यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे वर्किंग स्टेटस में आपको सेलेक्ट करना है working regular staff nurse under government of Bihar, पहला वाला सेलेक्ट कर लेना है फ्रेंड्स, या फिर फ्रेशर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे I am I accept all the terms and condition पे चेक कर लेना है। चेक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू कर लेना है फ्रेंड्स। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे अपलोड फोटोग्राफर लिख रहा है, तो यहाँ पे अपना फ़ोटो अपलोड करना है आपको। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपना फ़ोटो लोड करना है। फ़ोटो ऐसा लोड करना है फ्रेंड्स जो कि 100 से 200 के बी का यहाँ पे होना चाहिए फ्रेंड्स। फ़ोटो अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर का ऑप्शन है, सिग्नेचर भी आपको अपलोड करना है फ्रेंड्स ऐसा जो कि 100 से 200 के बी के अंदर हो।
अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अपलोड कर देना है अपना फ़ोटो एंड सिग्नेचर दोनों। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आएगा। पेमेंट वाले ऑप्शन पे आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड्स प्रिंट आएगा, प्रिंट कर लेना है आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म। प्रिंट करने के बाद फ्रेंड्स आप वही प्रिंट अपने पास रखिएगा, उसमें एप्लीकेशन नंबर को आप अपने पास रखिएगा फ्रेंड्स। एडमिट कार्ड आप उसी एप्लीकेशन से निकाल पाएंगे अपना। फ्रेंड्स मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स।